अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी sheer khurma ki recipe जो बहुत ही टेस्टी, बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाएगी और घर की ही चीज़ों से हम इसे बना के तैयार करेंगे, बहुत ही ज़बरदस्त बन के तैयार होती है। तो चलिए अपना वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ़ के जी मिल्क लिया है, ये फुल फैट मिल्क है और इसे मैंने बॉईल करने के लिए चढ़ा दिया है। तो बॉयल आ गया है तो पहले हम फ्लेम को लो कर देंगे और लो फ्लेम करके इसकी मलाई को चम्मच से इस तरीके से कर देंगे ताकि जो मलाई है उबल के बाहर ना आ जाए और इसे हम लो फ्लेम पे इसी तरीके से छोड़ देंगे। यहाँ पे मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, कटे हुए काजू, कटे हुए बादाम, कटे हुए पिस्ता और किशमिश लिया। आप अपने पसंद का कोई सा भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं इसमें। तो मेरे पास जो थी मैंने उसी को यूज़ किया और ये सेवैयाँ ली है मैंने, इसमें से मैंने हाफ़ कप के करीब सेवई ली है। देख, देख रहे हैं फ्रेंड्स आप, तो इस तरीके से हाथों से इसे तोड़ लेंगे। बहुत ज़्यादा बारीक तो नहीं करना, मगर थोड़ा-थोड़ा इतना लंबे लंबे रहते हैं तो इसे हम थोड़ा-थोड़ा तोड़ लेंगे इस तरीके से। और आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो आप ज़्यादा यूज़ कर लें। तो मैंने हाफ़ ही लिया है, हाफ़ कप के करीब लिया है। और इस पैन में एक पैन चढ़ाया है मैंने, उसमें दो बड़ा चम्मच मैंने घी डाला है और इसे थोड़ा सा मेल्ट होने देंगे पहले हम। तो घी हमारी मेल्ट हो गई है तो मैंने सभी ड्राई फ्रूट्स को इसमें ऐड कर दिए हैं। थोड़े से इन्हें रोस्ट करना है, तो थोड़े से मैंने ड्राई फ्रूट्स बचा के रख लिए हैं ताकि गार्निशिंग में इस काम आए। तो इन्हें थोड़ा सा मैं रोस्ट कर लूँगी इस तरीके से। इस तरीके से जब हम घी में रोस्ट करके बनाते हैं तो बड़ी अच्छी सी खुशबू और बहुत अच्छा सा टेस्ट आता है। तो देखिए ये बहुत अच्छा सा रोस्ट हो गया है। जो किशमिश हमारी थी वो घी में एकदम अच्छे से पक के फूल फूल गई है। तो यहाँ पे दूध जो है अच्छा सा गाढ़ा हो रहा था, तो इसमें हम इस पॉइंट पे इसमें हम ऐड कर देंगे। दूध बहुत कम क्वांटिटी में बची है, मैंने इतनी देर के लिए इसे लो फ्लेम पे छोड़ दिया था। तो सभी ड्राई फ्रूट्स को इसमें ऐड कर देंगे और घी को हम अभी रहने देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दूध हमारी कितनी मलाईदार हो गई है और जो साइड साइड में मलाई लगती जाएगी उसे भी हम स्क्रैच करके दूध में मिक्स करते जाएंगे। तो यहाँ पे जो बचा हुआ घी है उसमें हम एक बड़ा चम्मच और घी ऐड कर देंगे और उसके बाद अपनी सेवइयों को भी हम इसी में थोड़ा सा भुनेंगे। थोड़ा सा टाइम लगता है, मतलब एक दो मिनट लगेंगे इन्हें भुनने में, जब इसका कलर चेंज हो जाएगा। बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं भूनना है और लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम भूनेंगे। और देखिए अब थोड़ा थोड़ा इसका कलर चेंज होने लगा है। तो सेवइयाँ भी हमारी बहुत अच्छी सी भून गई है। तो अब इसे भी हम हटा लेते हैं। अब इसे भी हम अपने जो मिल्क है गाढ़ी हो चुकी है, तब इस पॉइंट पे इसमें हम ऐड कर देंगे।
और जो बचा इसमें घी है उसे भी हम ऐड कर देंगे इसी मिल्क में। बहुत ही टेस्टी बन के ये तैयार होती है फ्रेंड्स, बहुत ही इजी है बनाना इसे। मैंने सिर्फ घर की ही चीज़ों से इसे बनाया है। आप चाहें तो इसमें मावा, खोआ जो भी आता है, जो भी आप चाहें इसमें ऐड कर सकते हैं, बट मैंने मिल्क से ही इसे बनाया है। बहुत ही टेस्टी बनी थी। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और अपनी फैमिली फ्रेंड्स में ज़रूर से शेयर कर दीजिएगा। तो देखिए इसे डाल के हम थोड़ा सा इसे मिक्स कर लेंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम पकाएंगे ताकि सेवई हमारी अच्छी सी पक जाए। हमें अच्छे से बनाना है, पकाना है इसे। और साइड साइड में मलाई लगेगी, उसे भी हम स्क्रैच करके इसी में मिक्स करते जाएंगे। तो बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है सेवइयों को पकने में, बहुत कम समय में ही हमारी बन के तैयार हो जाती है और बहुत ही ज़बरदस्त sheer khurma बन के तैयार होता है हमारा। तो देखिए यहाँ पे सेवई जो है बहुत अच्छे से पक चुकी है। तो अब इसमें हम वन फोर्थ थर्ड कप के करीब चीनी ऐड कर देंगे, लगभग चार बड़े चम्मच के करीब। आप मीठा अपने हिसाब से देख लीजिएगा, आप कम या ज़्यादा खाते हैं। तो मैंने वन फोर्थ थर्ड कप में से भी थोड़ा सा रख दिया था क्योंकि बहुत ज़्यादा मीठा हमारे घर में पसंद नहीं किया जाता है। तो और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। चीनी की वजह से इसमें थोड़ा सा और लिक्विड हो जाता है। जब चीनी मेल्ट होती है तो थोड़ा लिक्विड और ज़्यादा होता है, तो इसे भी हम पका, अच्छे से पका लेंगे। तो लगभग हमारी अब सेवइयाँ जो हैं बन के तैयार हो गई हैं, पक, अच्छे से पक चुकी हैं। तो sheer khurma हमारा कंप्लीट तैयार है। देखिए मैं आपको दिखा रही हूँ, बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं रखा क्योंकि ये जब ठंडी होगी तो थोड़ी सी और गाढ़ी भी हो जाएगी। तो देखिए इस तरीके का मैंने रखा है, इसी तरीके का आपको भी रखना है। तो देखिए हमारा sheer khurma बन के तैयार है। बहुत ही कम मेहनत में, बहुत ही कम सामान से ये बन के तैयार हो गई है। अब इसे मैंने बाउल में निकाल लिया है और जो ड्राई फ्रूट्स मैंने रखा था उससे हम डेकोरेट करेंगे इसे। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा। ऐसे मैंने थोड़े से किशमिश, थोड़े से कटे हुए बादाम और थोड़े से कटे हुए पिस्ता, इन सबसे डेकोरेट कर लिया है। और थोड़े से यहाँ पे केसर के धागे से इसे हम डेकोरेट कर देंगे। बहुत ही झटपट बन के तैयार हो जाती है फ्रेंड्स, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।